हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे present continuous tense क्या होता है। इसकी जो पहचान होती है लास्ट में आता है रहा है, रही है, रहे हैं, रहे हैं। तो इसका जो फार्मूला है subject plus is am are plus verb की first form I N G. Affirmative sentence के लिए uh, लगता है नॉर्मल वाले सेंटेंस के लिए। और जो नेगेटिव नहीं वाला सेंटेंस होता है उसके लिए हम लगाते हैं subject plus is am are plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म और उसके साथ I N G. देखिए आई के साथ हमें हमेशा एम लगाना है और ही she it name के साथ इज़ लगाना है and you we they double नाम आए सेंटेंस में अगर तो हमें लगाना है आर बहुवचन और एक वचन के लिए सिंगुलर के लिए इज़ लगाना है, बहुवचन के लिए आर लगाना है और एम हमें आई के साथ एम लगाना है।
एग्जाम्पल्स
देखते हैं, मैं सो रहा हूँ, I am sleeping. तो आई और आई के साथ लग दिया हमने, लगा दिया एम और स्लीपिंग के साथ I N G. मैं नहीं सो रहा हूँ, I am और तीसरे नंबर पे हमें नॉट लगाना है, I am not sleeping. हाँ, हम नहीं खेल रहे हैं, तो ये हम नहीं खेल रहे हैं तो वी आएगा इसमें, वी के साथ हम लगाते हैं are, we are not playing. बहुवचन है तो हम इसके साथ लगाएंगे आर. वह सो रही है, she is sleeping. एक वचन सिंगुलर नाम के लिए इज़ लगाते हैं, she is sleeping, वह सो रही है। दो सेंटेंस आपके लिए रखे हैं, आप इसे ट्रांसलेट करके कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। Thank you so much, bye bye.